तो आज हम देखेंगे नंबर सिस्टम का नेक्स टॉपिक ठीक है तो यह टाइप फाइप है यह क्या है गुड़ा और भाग पर अधारित प्रस्न के बारे हम लोग देखेंगे तो चलो प्रस्न देखते हैं किसी संख्या को 15 से गुड़ा करने पर ऐसी संख्या प्राप्त होत माना संख्या इक्वयर चुड़ लेते हैं X अब बोला के है कि ऐसी संख्या ग्याद करनी है जो 15 से गुड़ा करने पर सभी अंग पांच होते हैं मिस प्रसना नुसार 22 Wade प्रसना नुसार यह जो संख्या में एक्स माना हुं इसको 15 से गुड़ा करूंगा तो क्या आएग आ पता नहीं है तो आप देखो यहां से क्या हो जाएगा एक सिक्वर्टू हो जाएगा पांच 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 अपॉंच हो जाएगा ठीक अब पंदरा से हम लोग इसको भाग देंगे तो हम लोग का जो आ जाएगा तो पंदरा से अगर पांच पांच को अगर भाग दिया सब्सक्राइब कर देखते हैं दूसरा को सब्सक्राइब कि जो अठारा से पूरी तरह विभाजित हो जाए इसको हम लोग अठारा से भाद देंगे तो यह सी कौन सी संख्या होगी जो उससे पूरी तरह विभाजित हो जाएगे तो डारेक्ट हम लोग का देखो क्वेस्चन देखने से लगता है बहुत अजीव है लेकिन बहुत इजी रहता है ठीक अठारा से डारेक्ट भाग दे तो इसको 157 को ठीक तो अठारा अठे एक सो चवालीस कि यहां पर चाओदा अठारा अठे एक सो चाओदा एक सो अठावड मींज वह संख्या कौन सी है 1584 है 1597 के निकट तब हम लोग वह संख्या ग्याद करनी है जो क्या है 18 से पूरी तरह विभाजित हो जैसे प्रस्ण बोलता है वैसे हम लोग को सौल करना है ठीक तो दिखो अब यह क्या संख्या 1584 हम लोग 18 से भाग दिए 1597 को तो हम लोग का जो एंसर आया हो क्या अठासी आया और 1888 को मार्टिप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा 1584 होगा ठीक 1584 यह है एंसर अब देखो इसमें तिसरा क्वेस्टन में क्या बोलता है कि दो संख्याओं का गुडण फल 845 है बड़ी संख्या में छोटी संख्या से भाग देने पर भाग फल 5 प्राप्त होता है संख्याओं याद कीजिए ठीक है तो देखो यहाँ पर संख्या दिया नहीं है तो माना बड़ी संख्या बड़ी संख्या एक से तथा छोटी संख्या वाई है हम लोग दिया नहीं है कौन से संख्या क्या दिया है ठीक है हम लोग मानते हैं कि बड़ी संख्या जो है यहां पर X है और छोटी संख्या Y है अब देखो इसमें question क्या बला है दो संख्या जो हम लोग दो संख्या यह है x और y ठीक है तो दोनों का गुड़न फल 845 है means x into y equal to 845 ठीक अब क्या बोला है कि बड़ी संख्या में छोटी संख्या को भाग देने पर भाग फल 5 प्राप्त होते है means x by y equal to 5 देखो ये बड़ी संख्या x है और चोटी संख्या हम लोग y से भाग दे दिये तो क्या हुआ 5 प्राप्त होते है बोला है ठीक तो यहाँ पर x equal to 5y ठीक अब देखो यहाँ पर क्या होगा x equal to 5y है तो यहाँ पर x का value रखेंगे हम लोग तो 5y into y equal to 845 ठीक y into y कितना हो जाएगा y square हो जाएगा y square equal to 845 upon 5 ठीक अब देखो 845 को अगर 5 से हम लोग divide करते हैं तो 5 बाइब बच्चा क्या 3, 4, 5, 6, 30, 4, 5, 5, 9, 45 means कितना आया 169 अब y square equal to 169 तो y equal to क्या आएगा 13 आएगा ठीक एक 180 का जो square होट होता है वो क्या होता है 13 होता है अब देखो y equal to 13 आए तो x equal to क्या आएगा x equal to क्या है 5 y है means 13 into 5 65 वो जो संख्या है वो क्या क्या है 13 और 65 है ठीक अब देखो type 6 आता है भाग की गुरन खंड विधी पर आधारी प्रस्ना भाग का जो गुरन खंड विधी होता है ठीक है एक तो normal ऐसे भाग देते है वो वाली है ठीक है ऐसे वाला और एक गुरन खंड भी विधी होता है ठीक है उसको हम लोग देखते हैं प्रस्न है इसमें 3 4 3 5 6 7 8 में क्रमसा 5 3 7 से भाग दिया जाए तो पूर असेस कितना होगा ठीक तो हल करते हैं इसको हम लोग को यहां पर निकालना है पूर असेस तीन 4 3 5 6 7 8 इसको बुला है किस से भाग देना है 5 3 और साथ से तो 5 से अगर भाग दें तो क्या होगा 5 6 का 30 हो जाएगा अब यहां पर बचा 4 43 5 48 अब बचा यहां पर क्या बचा 35 बचा 5 7 35 अब यहां पर 5 एकम 5 5 3 15 5 25 बच गया तीन तो यहां पर 3 हम लोग का सेज बचा अब किस से भाग देना है बला है 3 से अब यहां पर बचा दो तीन निया 27 अब यहां पर तो होगा नहीं जीरो तीन चर्क बारा तीन पंच से पंदर है पूरा भाग की चला गया मतलब यह जीरो हो गया यह होता है भाग का गुरान खन्विदी अब देख किस से बला है साथ से 27 यह बचा एक साथ दूर्णी च वधा 5 6-7-うचा यह कंप इस सात दूर्णी अब पांस तो जाए गई नहीं ठीक है तो इहां पर जीरो हो जाएगा अब 5 अब देखो हम लोग को पूरा सेस निकालने बोला है तो यहां पर जो सेस से ए इससẽ हम लोग क्या गटए है इसको म अब नेक्स्ट में क्या करेंगे इससे इसका इसका मुल्टिप्लाइब करेंगे 5 इंटू 5 इंटू 3 तो 3 प्लस 0 इंटू 5 तो 0 ही हो जाएगा प्लस 0 और 5 इंटू 5 इंटू 3 75 यह है हम लोग का एंसर ठीक समझाया देखो पहले हम लोग क्या किये हैं यह जो डंबर दिया है इसको हम लोग पहले 5 से भाग गये तो 5 शक्का 30 फिर बचा क्या से जो बच गया इसको यहां पर रखे 3 को अब यहां पर ऐसे इससे मल्टिप्ल ब holiness इसके साथ इसको लेते हैं फिर इसके सांथ जोर अगर ऑर डिजीट रहता तो मालो यहां पर एक रहता कि dni Nex में हम लोग और करते एक रहता तो एक यहां पर नहीं है तो यहां पर क्या हो जाएगा और बृष़ाय । सेवंटी एट एंसर आया ठीक अब देखो दूसरा क्वेस्चन दिया है किसी संख्या में 5-7-11 से भाग देने पर सेश क्रमसह 3-10 प्राप्थ होते हैं यदि उसी संख्या में 5-7-11-380 से भाग देने तो वास्तविक सेश कितना होगा हम लोग को यहां पर निकालना है सेश ठीक है तो देखो किसी संख्या में क्या क्या वो लहें 5-7-11 यह दो है जो भाग देते हैं अब यहां पर सेश कितना है तीन एक और दस तो चलो पहले टैक से अगते हैं तो क्या करते थी तीन ठीक है अब जो सेश आया है एक गुड़ी 5 यहां से देखो यह एक है इसके यहां पर पहले पहले को पहले जैसे का तैसे रखा था फिट दूसरे को क्या क्या था मर्टिप्लाई किया था ठीक आप क्या हो जाएगा दस दस के साथ पांच और साथ दो नकलें तो तो 359 यह हम लोग का वास्तविक सेष जो बला है अब उसी संख्या को अगर हम लोग इससे भाग दें पांच साथ 11 से तो वास्तविक सेष क्या होगी यह हम लोग को पूछ रहे ठीक तो क्या होगी 359 को अगर हम लोग पांच साथ और 11 इससे भाग देंगे तो वास्तविक सेष यह होगी तो अब साथ दम हम साथ एककम साथ जीरो ठीक हम क्या बचा वन बचा अब यह तो जाए गई नहीं तो यह क्या होगा तीन एक हम लोग का जो वास्तविक सेष होगा वास्तविक सेष तीन एक और 11 होगा इस टैट से कुस्टेल पुष्टता है ठीक है अभी हम देखेंगे डिविजिबिलिटी रूल विभाद जिता नियम हमें पता होने चाहिए कि कौन से नंबर किस नंबर से डिवाइड होता है ताब हम उसको इसली सौल कर सकते हैं नहीं तो बहुत दिक्क करते हैं तो तैमाल को इसे नंबर दे दिया है पचास डिजिट का दे दिया है तो हम लोग उसको कैसे करेंगे जैसे कि 3 4 5 7 8 9 10 11 12 ऐसे कुछ दे दिया है ठीक है सब सब नंबर जैसे एक सांधे तो हम लोग को पता होना चाहिए कि किस नंबर से डिवाइड हो जाएगा तो ह लोग इजली सॉल कर सकते हैं ठीक है तो नहीं गिःखते है तो इसका इकाई चार्च है आठ आना चाहिए मिन्स अगर कहीं पर भी कोई सभी आंग है अगर उसके इकाई अंग यूनिट डिजिट पर अगर टू फोर शीक्स एट या फिर जीरो आता है तो हम लोग वहां पर पता पा जाएंगे कि यह नंबर जो है तू से डिवाइड हो जाएंगे जैसी क तो एसका दिया रहा था तीन सो पालीत दिया रहा है तो लास्ट मेशन में मतलब यह तो से डिवाइड नहीं होगा किइव सक्सेस्पुली डिवाइड rejoiceat है लेकिन अगर सक्सेस्पुली डिवाइड होना चाहिए यह भी भाज्यता रूल है तो यह जो है दो से डिवाइड नहीं होगा अब देखो तीन 107 दन चार थन तो एक साथ 8 8 412 315 15 अगर तीन से भाज जाता है तो ये पूरा नंबर क्या है उस से भाज चला जाएका तो 35 15 इसमें कुछ भी रिमाइंडर नहीं बचा मतलब कि यह जो 1743 जो है वह तीन से भाज चला जाता है मिन्स इसमें ये बोला है कि अगर ये जो अंक दिये हैं इसके सभी को अगर अलाग अलाग योग करें और अगर वह अंक जो हम लोग को जो प्राक्ट अंक होगा अगर वह तीन से अगर भाग चला जाएगा तो ये ये नंबर क्या है तीन से भाग चला जाएगा ठीक है समझाय भाग जाता है तो पूरा नमबर क्या है चार का तो देखो यहां पे डास है एकसोदास मीनस लास्ट का तूटिजिट वोला यहां पे पंद्रा है ठीक है अगर हम लोग दस से भाग दे चार को नहीं जाएगा मतलब यह नहीं जाएगा ठीक और अगर इसको देखे 15 लास्ट दो जीट इसको तो चार्ट या 12 तीन से बच जाएगा यह भी नहीं जाएगा लेकिन अगर इसको इसकी बात करें तो क्या है यह 20 है तो 4 मंचे 20 मीन्स यह जो है चला जाएगा ठीक है अगर लास्ट का 2 जीट इट अगर 4 से डिवाइड हो यह हम लोग को पता चलता है ठीक है अब देखो 5 से इकाई अंग जो है 0 और माच होना चाहिए यह तो बहुत इजी है कोई सभी नंबर है उसका अगर यूलिट इजीट या फिर इकाई अंग जो है अगर 5 या फिर 0 होता है तो वह क्या होगा 5 से डिविजिबल होगा यह नं इसने बोला है एकाई या जीरो या पांच होना चाहिए अब देखो 6 यदि कोई सभी नंबर अगर दो या तीन से भाग दोनों से अगर भाग जाता है तो वहाँ छैसे भी भाग जाएगा ठीक है जैसे कि एक जांपर शीलिए अगर ले लेते हैं 260 लाग ठीक है यह दो से भ कि भाग जाएगा ठीक है समझाय ना अगर कोई सभी रिया दिशित जो है अगर दो या तीन रहाग जाता है तो तो है दो नों से जाना चाहिए कि दो से और तीर से नहीं घ्या सी और तीन से नहीं घ्याख फिञें तो और तीन दोनों से भाग जाना चाहिए तब तो क्या होगा शैसे भाग जाएगा ठीक है अब देखो साथ साथ का थोड़ा डिफिकल्ट है इसको एक दम थोड़ा सा ध्यान दे रहा यदि किसी संख्या के इकाई अंका दूना उस संख्या के दो अंग घटाने पर साथ से रिभाजित हो जायता मालो एक जांपल लेते हैं जाएगा ठीक है इसका दूना मींज 34 इसका दूना 6 क्या बचा 28 अब 28 किस से भाग देंगे साथ से तो साथ चाओ 28 से पूरी तरह भाग चला गया मतलब हम लोग बोल सकते ही कि 343 जो है साथ से भाग चला जाएगा कोई सबी नंबर है उसका लाज डिजित क्या है उसका दो इधर का जैसे मालों इधर चार जीजित है ठीक है तो उसका लाज डो डूचीट को हम लोग को क्या करना है दोगुणा कर देना है ठीक है लाज जिएट को दोगुणा करेंगे और घटाएंगे और अगर वह साथ से पूरी तरह भाग जाता है मीश हो जो अंक रहेगा आपक का टूजी अगर चार से भाग जाता है तो पूरा डिजित का चार से भाग चला जाएगा अब इसमें एड में यहां तीन लिजित एड से भाग जाना चाहिए तब क्या होगा वो पूरा नंबर जो है इससे एड का डिविजिवल होगा अब देखो ही चला गया तो यह क्या है आट का टीवीजिब है ठीक है यह जो डूइगी अगर आट से पूरी तरह भाग चला जाता है तो यह चलाथनल ज nicer जाता है चला जाहिए पूरा नमब्र जो है पूरास की ग्ल सकत चाला जाती को आड़त अधि तो अग अर्ठ थिटए तो यह भी आट का डिवीजीबल है पूरी तरह डिवाइड हो गया मिन्स अब देखो नौ अंको का योग नौ से भाग जाना चाहिए यह से त्री टाइप से हैं अब लोग यहां पर क्या करते थे त्री को अलगा अंको एड करते थे अगर वो तीन से भाग जाता था ठीक है त से भाग जाता है ठीक है तो चलो देखते हैं तो सबसे पहले किसको लेंगे इसको 5 प्लस 7 प्लस 6 5 और 7 12 और 6 18 18 तो 9 का जाता है 9 तो यह नमबर जो है 9 का डिवीजीबल है ठीक अब यह 342 342 अगर करें तो 3 और 47 और प्लस टू 9 मीन्स यह भी 9 का डिवीजीबल होगा अगर इसका बात करें 4 प्लस टू 6 6 और 9 15 15 और 2 17 17 और 3 20 20 और 7 27 अब देखो यह भी नमबर क्या होए 9 का डिवीजीबल है अगर हम लोग नमबर को अलाग अलाग करते हैं अगर वो 9 से डिवाइड होता है मीज वो पूरा नमबर जो है 9 का डिवीजीबल है अब देखो 10 का एकाई अगर जिरो नहीं है मालो ऐसा दिया है तो फॉर एट नाइन सिक्स फाइफ फॉर वन तो यह जो है 10 का डिवीजीबल नहीं है ठीक अब 11 का डिवीजीबल या इस साम यह विशंच्या की योगो या अंतर क्या होना चाहिए जीरो या फिर तो 11 होना चाहिए अब देखों माल हुआ हम लोग यहां पर एक जामपा लेता है तो हुआ लोग इसको रेन डबली माल लेते हैं कि यह सम है यह विशंच्या यह विशंच्या अधिक है तो सम विशंच्या योग क्या है अलतर जो है 0 या फिर 11 होना चाहिए तब यह नंबर डिवाइड होगा तो सम सम को पहले लेड करते हैं वान प्लस शीक्स प्लस जीरो प्लस टू माइनस विशंच्या में 3 अधि प्लस वान प्लस है तो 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 इस एक सब्सक्राइब नाइब और फाइब त्री एट नाइब इसका जीरो आ है मीन्स यह जो नंबर हो किया है लेवन का दिवजीवाल है समझाया हिड़ा शुण में ऋप झीरो आ है लाइब तो और सोगर isto फ्लस चहरा नहीं प्लस बड़ कर दोкивाते व'T ग्याएब प्लस हो घ्न श्न का प्लस ओवाल शौ मैं का दो तो और ब माईं हमम्गों और बश्त